Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में आप हम लोग डिस्कस करेंगे MENON pistons के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी एक माइक्रो कैप है, 500 करोड़ से भी कम का इनका यहाँ पे मार्केट कैप है। तो थोड़ा सा रिस्की यहाँ पे रहेगा आपके लिए बाय करना। अगर आपकी रिस्क एपेटाइट इतनी ज़्यादा नहीं है, अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा हम रिस्क नहीं झेल सकते हैं, तो शायद आपको यहाँ पे थोड़ा सा कंसिडर करना चाहिए और थोड़ा सा और डीप एनालिसिस करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे तो सिर्फ हम लोग 2 से 5 मिनट की एनालिसिस करेंगे जिससे आपको एक पूरा सा ओवरव्यू मिल जाए। तो अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी के अंदर अगर देखोगे बिजनेस वाइज अगर आपने देखा जाए तो कंपनी एक ऑटो एंसिलरी बिजनेस के अंदर है, मतलब ऑटो कंपोनेंट्स बनाती है, जैसे शाफ्ट्स हो गए, रिंग्स हो गए और तरह-तरह के जो आपके गाड़ी में कंपोनेंट्स लगते हैं वो सारे बनाने के यहाँ पे काम करती है ये। अब फिलहाल अगर देखा जाए तो ऑटो सेक्टर के अंदर बाहर थोड़ी सी हमें लगता है कि डिमांड के अंदर कमी आ सकती है। इंडिया के अंदर तो अगर देखोगे तो कंज्यूमर डिमांड ठीक ठाक है। यूरोप और बेसिकली, अ, अमेरिका में भी इतना नहीं, लेकिन बेसिकली यूरोप में थोड़ा सा मार्केट अगर देखा जाए कंज्यूमर वाइज तो थोड़ी सी वहाँ पे वीक पड़ते नजर आ रही है। ऑल्दो कहीं ना कहीं अब अगर फेड्स की बात भी सोची जाए और देखी जाए तो हमें लगता है कि अब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट तो नहीं बढ़ना चाहिए और स्टिलनेस की तरफ आ गई तो थोड़ा बहुत यहाँ पे अगर रिलीफ मिलता है तो फिर से कंज्यूमर की डिमांड वहाँ पे बढ़ सकती है वेस्ट में। तो क्योंकि एक्सपोर्ट मार्केट में भी थोड़ा बहुत एक्सपोजर है, इसलिए हम बाहर की बात कर रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि एक्सपोर्ट करेगी तो थोड़ा सा डेफिनेटली बात है कि यहाँ पे उनको प्रॉफिट आएगा, तो इसलिए भी एक्सपोर्ट की बात और बाहर की बात हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे अगर देखा जाए फर्दर तो कंपनी की आरओसी और आरओई वाइज चेक की जाए तो ठीक ठाक है इनका। कंपनी के स्टॉक की वैल्यूएशन देखोगे तो बहुत ज़्यादा नहीं है, इन लाइन है अपने कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ के साथ साथ। 3 साल की अभी इनकी सेल्स अवेलेबल नहीं है एवरेज। मार्जिन देखोगे तो 8% के आसपास नज़र आते आएगी आपको देखने के लिए। क्वार्टरली अगर बात की जाए रिजल्ट की तो क्वार्टरली में सेल्स थोड़ी सी फ्लैटिश रही है, बहुत ज़्यादा कोई यहाँ पे जंप देखने के लिए हम लोग को नहीं मिला है। प्रॉफिट एंड लॉस में अगर देखोगे तो यहाँ पे भी ईयर ऑन ईयर यहाँ पे कंपनी की सेल्स वगैरह जो है वो यहाँ पे आपको फ्लैटिश नजर आएगी। तो बहुत ज़्यादा कोई एग्रेसिव और अपसाइड मोमेंटम अभी इसके अंदर हो सकता है इंस्टेंटेनियस ना मिले, बट कंपनी का क्योंकि फ्यूचर आउटलुक अच्छा है, इनफैक्ट पूरे इंडस्ट्री का हमें लगता है कि फ्यूचर आउटलुक थोड़ा सा अच्छा है, तो इसलिए अगर आप लोग होल्ड करना चाहो तो वो आप लोग कर सकते हो। एक चीज़ याद रखना कि ऑटो एंसिलरी बिजनेस भी सिक्लिकल नेचर का होता है, मतलब एक बार को उनका होता है कि काफ़ी अच्छा ये परफॉर्म कर रहे होते हैं एक एक साइकिल के अंदर, ऐसे 2 से 3 साल के अंदर अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन फिर हो सकता है नेक्स्ट 2 से 1 साल ऐसा पीरियड आ जाए जिनके अंदर इसकी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी आपको। तो ये थोड़ा सा एक सिक्लिकल नेचर का बिजनेस होता है, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान देना। प्रमोटर्स की बात करेंगे तो 74% के आसपास की यहाँ पे आपको प्रमोटर्स की होल्डिंग देखने के लिए मिलेगी। एफ आईज और गवर्नमेंट की होल्डिंग देखोगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट जीरो है, इनफैक्ट 0.04 को भी जीरो ही बोलना सही रहेगा। पब्लिक की होल्डिंग देखी जाए तो 25% के आसपास देखने के लिए मिलेगी। चार्ट्स पे देखा जाए इन वाले ब्रेकआउट्स के बाद ही हम लोगों ने डिस्कस किया था कि यहाँ पे आप लोग बाइंग कर सकते हो। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे डाउन साइड देखने के लिए मिला था, ये तो वो टॉप वाला लेवल है जहाँ पे थोड़ा सा मार्केट के अंदर गिरावट आई थी।
अब करंट लेवल्स पे अगर देखा जाए तो थोड़ी बहुत यहाँ पे आपको बाइंग देखने के लिए मिल सकती है। इस ट्रेंड को फॉलो करके बाय मत करना यहाँ पे, तो बस एक ट्रेंड बता रहे हैं कि फिलहाल अभी एक डाउन ट्रेंड के अंदर है, तो फ्रेश बाइंग करने के लिए एटलीस्ट हम लोग को ये वाला लेवल ब्रेक करते होना चाहिए। इसके बाद अगर ब्रेक कर देता है 79.11, फिर आप लोग यहाँ पे बाइंग कर सकते हो एक स्विंग ट्रेड के लिए, यहाँ पे 98 का टारगेट ले सकते हो। और अगर 98 वाला टारगेट भी ब्रेक कर देता है तो फ्रेश आप लोग पोजीशन बना के वहाँ से फिर से 20-25% तक का एक्स्ट्रा टारगेट भी ले सकते हो। तो फ्रेश लेवल पे अगर आपको यहाँ पे बाइंग करनी है तो 79 वाले लेवल्स तक हमें लगता है कि आपको रुक जाना चाहिए। उसके पहले किसी भी तरह की भी फ्रेश बाइंग नहीं है, जब तक डाउन साइड में है, डाउन ट्रेंड में है, तब तक आप इसको फिर जाने दीजिएगा। अभी के लिए फिलहाल चलेंगे, इस सारी चीज़ों का आप लोग ध्यान रखना। मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.